Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनको भारत में बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है, उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील नाज़िया इलाही खान जी। और ये दोनों न सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि चर्चा होगी प्रधानमंत्री मोदी जी और पीओके के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपकी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
Indian prime minister German की एक सिंगर है, उनके साथ बैठे हैं, बड़ी जबरदस्त किस्म की वो वीडियो है। वो क्या गीत गा रही हैं, क्या गा रही हैं, एक तो वो बताइएगा। और इंडियन प्राइम मिनिस्टर टेबल बजाते नजर आ रहे हैं साथ में।
वो संस्कृत में भजन गा रही हैं।
राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
उन्होंने भारत के हिंदुओं को गुरुकुल छुड़वाया, उन्होंने भारत के हिंदुओं को उनके सिविलाइजेशन से छुड़वाया, उन्होंने भारत के हिंदुओं को उनकी सभ्यता और संस्कार से दूर किया। उन्होंने मुसलमानों के प्रति कुछ भी नहीं किया, बल्कि भारत के हिंदुओं पर फोकस किया कि भारत का हिंदू कभी भी ये ना कहे कि भारत हिंदू राष्ट्र है। इसलिए उन्होंने हमें, हमें और भारत के हिंदुओं को भगत सिंह जी की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें शिवाजी महाराज की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें मराठा अशोक की कहानी नहीं पढ़ने दी, हमें चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी नहीं पढ़ने दी। किताबों को चेंज करवाया, किताबों को चेंज करवा करके उसमें बाबर अजीम था, बाबर की तीन हजार बीवियां थी, शाहजहां अजीम था, शाहजहां की पांच हजार बीवियां थी, औरंगजेब मंदिरों को तोड़ता था, वो बहुत ताकतवर था। ये सारी चीजें हिस्ट्री की किताब में उसने लिखवा दिया। आप कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, मैं भी कहती हूँ मोदी जी की गारंटी स्पेसिफिक है, लेकिन शाह है तो राह है हमारे पास, अमित शाह है तो हमारे पास राह है, अजित डोभाल जी हैं तो हमारे पास जेम्स बॉन्ड है, डॉक्टर एस जयशंकर जी हैं तो समझिए हमारे पास चाणक्य बुद्धि।
रिसेंटली जो हमारा विजिट रहा है यूएई का, और उसे आपने बहुत पसंद किया, सपोर्ट किया, लेकिन वहां पे मैंने हर चीज को टेक्निकली देखा, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो, चाहे वो सिक्योरिटी सिस्टम हो, हर चीज में हमने टेक्नोलॉजी देखी। और मोस्टली मैंने ये चीजें देखी कि जो मैनेजमेंट पोस्ट पे है वो इंडिया के लोग हैं, जो टेक्नोलॉजी को लेके चल रहे हैं, इंडियंस मोस्टली हमें देखने को मिले। और यही चीज आज जो हमने देखा कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने अनाउंस किया है कि 2035 में वो स्पेस स्टेशन, इंडिया का पहला स्पेस स्टेशन इन टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क करते नजर आ रहे हैं। तमिलनाडु का विजिट रहा, उसके ऊपर बात करेंगे। नाज़िया इलाही खान हमारे साथ मौजूद हैं, वीडियो बहुत जबरदस्त होने वाली है, तो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़िया जी, कैसी हैं आप?
जय जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। मैं अच्छी हूँ शोएब, बहुत अच्छी हूँ। तुम तो बड़ा लंबा चौड़ा सफर करके आए।
<laughs> नाज़िया जी, आपको टॉपिक का भी मतलब यह है कि बताया है जिस तरीके से खास तौर पे टेक्नोलॉजी के हवाले से, और आपने बोला कि लंबा चौड़ा हम सफर करके आए हैं तो वहां पे बहुत सी चीजें देखी। सबसे पहले तो मैं सलूट करना चाहूंगा एक बार फिर से वहां पे जो इंडियन डायस्पोरा है, इंडिया के जो लोग वहां पे मौजूद हैं, जिस तरीके से उन्होंने रिस्पेक्ट दी, जिस तरीके से उन्होंने मोटिवेट किया मजीद काम के लिए, उनको मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। क्या कहना चाहेंगी नाजिया जी टेक्नोलॉजी के ऊपर खास तौर पे अगर बात करें, बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी इनाग्रेशन इंडियन के प्राइम मिनिस्टर करते नजर आ रहे हैं।
देखिए शोएब, ये 21वीं सेंचुरी है और भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2021 में ही हम सबको कहा था आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, और हमने कहा था ठीक है, आपके नेतृत्व में हम आपके साथ हैं। तो जैसे जैसे उन्होंने आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए उन्होंने अपने स्टेप्स को आगे बढ़ाया, हम सब उनके साथ, उनके उनके नेतृत्व में आगे बढ़ गए। और आज पता चला कि भाई 2035 तक हमारे भारत का इसी टेक्नोलॉजी के जरिया पहला भारतीय स्पेस मिशन भी तैयार हो जाएगा। ज्यादा देर की बात नहीं है, दो दिन पहले मोदी जी ने विजिट किया था काकरापार एटॉमिक पावर स्टेशन और उन्होंने कंट्रोल रूम में जाकर के उन सारे ओकेजन को देखा। हमारे यहाँ आप न्यूक्लियर बॉम्ब बोलिए, हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी बोलिए, हमारे यहाँ साइंटिस्ट बोलिए, हमारे यहाँ इंजीनियर बोलिए, हमारे यहाँ डॉक्टर्स बोलिए, हमारे यहाँ वकील बोलिए, हमारे यहाँ जजेस बोलिए, हमारे यहाँ न्यूरोलॉजिस्ट बोलिए, हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योर बोलिए, सारी चीजों का भरमार पड़ा है। आपके यहाँ से भीख मांगने वाले लोग जाते हैं टूरिस्ट वीजा पर, हमारे यहाँ से बुलाया जाता है कि प्रोफेसर भेजिए, साइंटिस्ट भेजिए, न्यूरोलॉजी भेजिए, साइक्राइट्रिस्ट भेजिए, डॉक्टर्स भेजिए, अच्छे वकील भेजिए। मैं आपको इंफॉर्मेशन के लिए ये भी बता दूं कि मुझे भी दो बार एक्सट्रेडिशन के केस के लिए बुलाया गया है। मैं ग्वाटेमाला और पेरिस गई हूं क्योंकि मुझे आया कि आप आइए यहाँ पर, मैं जा करके वहां केस लड़ करके आई वहां के इनविटेशन पर। तो देखिए, अब हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने 26 तारीख को पांच एम्स का भी इनॉग्रेशन किया, पांच एम्स का इनॉग्रेशन किया जो अलग अलग राज्यों में हुआ।
जी।
और आ, कई ऐसे एम्स हैं जिसमें मतलब पेशेंट के साथ साथ वहां पर नर्सिंग जो है, नर्सिंग की पढ़ाई, वहां पर कंपाउंडर्स की पढ़ाई, वहां पर एमबीबीएस की पढ़ाई, वहां पर न्यूरोलॉजी साइंस की पढ़ाई भी होगी। इतना बड़ा बना है। अभी जहां मैं बैठी हूँ यहाँ से मात्र आधे घंटे का डिस्टेंस है कल्याणी। कल्याणी का जो एम्स जो 26 तारीख को पीएम मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है, अगर आप उसको देखोगे तो आपका आधा पाकिस्तान आ जाएगा। जितना बड़ा एम्स है, आपका आधा पाकिस्तान आ जाएगा।
और मैं जरूर आपको उसकी पूरी पूरी वीडियो करके मैं जरूर भेजूंगी शोएब आपको, क्योंकि मेरे घर से आधे घंटे का डिस्टेंस है।
नाजिया जी एक चीज, बिल्कुल, और एक चीज मैं यहाँ पे देखने वालों को भी बताता चलूं और आपको भी बताता चलूं कि पाकिस्तान में इंडिया के बहुत से ऐसे हॉस्पिटल हैं, खासतौर पे अगर हम एम्स की बात करें बहुत फेमस है पाकिस्तान में। मतलब ये कहा जाता है कि ट्रांसप्लांट के लिए या जो भी ट्रीटमेंट है जो यहाँ पे अभी नहीं हो रहा वो करवाने के लिए इंडिया जाया जाए। मैं रिसेंटली मेरा इस्लामाबाद का विजिट हुआ और वहां पे जाके मैंने ये चीज ऑब्जर्व की कि बहुत से ऐसे हॉस्पिटल हैं जो कि जहां जो रेफर करते हैं प्रॉपर कि भाई आपका यहाँ पे अगर ट्रीटमेंट नहीं हो सकता तो आप इंडिया में जाकर ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। पहले कभी चाइना का सुनते थे लेकिन अब बाकायदा इंडिया का कहा जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारी ये बदकिस्मती बदकिस्मती है कि हमारी जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारे लीडर हैं, उन्होंने इंडिया के साथ रिलेशन ऐसे रखे हैं कि हमें इलाज करवाने के लिए भी अगर वीजा चाहिए हो तो वीजा नहीं मिलता, बहुत मुश्किल से। मतलब यह है कि वो भी इंडिया की तरफ से कहा जाता है कि ठीक है भाई, किसी अगर कोई पेशेंट है तो उसे भेज दिया जाए, अदरवाइज कोई उस तरीके से वीजा नहीं मिलता। ये हमारा मेरे ख्याल से कसूर है, इसे ओपनली एक्सेप्ट करना चाहिए। नाजिया जी, ये आपने एम्स की बात की।
बोलिए ना शोएब।
जी
नहीं नहीं, अभी अभी बहुत सारा प्रोजेक्ट्स बाकी है, अभी बहुत सारा प्रोजेक्ट्स बाकी है जो मैं चाहती हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ, ठीक है।
जी।
तो ये देखिए, पाकिस्तान में बहुत सारे चीजें हमारी बनाई हुई हैं। लाहौर ही हमारे प्रभु राम के पुत्र लव का बसाया हुआ है, है ना। तो हमारा एक सेंटिमेंटल अटैचमेंट तो लाहौर से है। अब पीओके आपने कब्जा करके रखा है, हमारा एक सेंटिमेंटल अटैचमेंट तो पीओके से भी है। जब मैं सुनती हूँ और जब मैं टीवी चैनल्स पर देखती हूँ शोएब, थोड़ी सी जज्बाती हो रही हूँ कि वहां के लोगों को दो दिन बिजली मिलती है, पानी नहीं मिलता है। पीओके के लोग ही वहां के पानी से बिजली निकालते हैं और उनको ही नहीं मिलता है। तो कहीं ना कहीं मेरी पहली पहला मेरा रिप्रेजेंटेशन फॉरेन मिनिस्टर को डॉक्टर एस जयशंकर जी को गया है कि क्यों ना हम पीओके के लोगों को नेटवर्क दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों को बिजली दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों को पानी दें, क्यों ना हम पीओके के लोगों के लिए हॉस्पिटल्स का इंतजाम करें। ये मेरा पहला रिप्रेजेंटेशन तीन दिन पहले डॉक्टर एस जयशंकर जी को गया है और कल मैं दिल्ली में रहूंगी।
नाजिया जी, एक यहाँ पे मैं भी बात करना चाहता हूँ। मैं एज ए पाकिस्तानी उन लोगों को, उन पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान के उन लीडर्स को ये कहना चाहता हूँ कि जो ये कहते हैं हमें कश्मीर से बहुत प्यार है, तो आइए फिर कश्मीर से प्यार, कश्मीर से मोहब्बत का मुजाहरा करते हैं। Let's suppose, मेरा एक ये चैलेंज है, ये क्वेश्चन है, let's suppose India की गवर्नमेंट ये अनाउंस करती है कि पाकिस्तान साइड कश्मीर में हम कोई इलेक्ट्रिसिटी का प्रोजेक्ट लाना चाहते हैं, हम वहां पे मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, वहां पे हम रोड्स को बेहतर करना चाहते हैं, तो क्या हम अपना प्यार, अपनी मोहब्बत का मुजाहरा करते हुए इंडिया की गवर्नमेंट को ये करने की इजाजत देंगे? क्या हम इस प्रोजेक्ट को मानेंगे? मतलब जाहिर बात है, देखिए वो तो कश्मीरियों का फायदा होगा इसमें। तो ये एक सवाल है देखने वालों के लिए।
उसका उसका भी मैं तो उसका भी मैंने एक तोड़ निकाल कर रखा है, क्योंकि मैं बहुत मतलब अच्छी वकील हूँ।
देखिए, अगर अगर पाकिस्तान इस बात की इजाजत नहीं देता है कि पीओके के इम्प्रूवमेंट और डेवलपमेंट पर हम आगे बढ़ें, तो उनके सारी चीजों को एक फाइल बना करके हम इंटरनेशनल कोर्ट को देंगे, हम यूएन को देंगे, और इंटरनेशनल कोर्ट और यूएन से हम ये ये फैसला करवाएंगे कि जो लोग पीओके में मर रहे हैं, जो लोग दो रोटियों के लिए भी मर रहे हैं, जो लोग बिजली ना होने की वजह से, गैस ना होने की वजह से, वहां पर नेटवर्क ना होने की वजह से, हॉस्पिटल ना होने की वजह से, स्कूल ना होने की वजह से पीओके के लोगों की हालात जो बद से बदतर हो चुकी है, धरती पर ही और जीवित में ही उनकी जिंदगी में जो कयामत आ चुका है, उसको जन्नत में हम बदल सकते हैं। जैसे अपने जम्मू एंड कश्मीर को हमने दोबारा जन्नत बनाया है आर्टिकल 370 के बाद, देखो कितने इंप्रूवमेंट आए हैं, तो उसी तरीके से पीओके के भी, को भी हम जन्नत में बदलेंगे। तो पाकिस्तान माने या ना माने, उसका तोड़ हमारे पास है, पीओके को।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Sohaib Chaudhary और नाज़िया इलाही खान जी का ये पूरा डिस्कशन और उनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि नाजिया खान जी ने यह भी कहा कि मोदी है तो मुमकिन है। और दूसरी ओर हम खुद सैल्यूट करना चाहेंगे इंडियन डायस्पोरा को, जो लोग बाहर भारत से बाहर रहते हैं भारतीय और भारत का नाम रोशन करते हैं, चाहे वो गल्फ कंट्रीज में हो, यूरोप में हो या अमेरिका कनाडा में हो। बाकी आने वाले वक्त में देखेंगे कि भारत की जो स्पेस एजेंसी है यानी इसरो है, वो इतने बड़े बड़े कारनामे करने वाले कि भारत सच में स्पेस के मामले में तो सुपर पावर जल्दी बन जाएगा, जहां पे 2035 में भारत का खुद एक स्पेस स्टेशन होगा। बाकी आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी, जहां पे नाजिया खान जी ने बात की पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के बारे में। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।